Good morning friends, आज हम लोग class 10 का coordinate geometry पढ़ने जा रहे हैं। Coordinate geometry बहुत ही महत्वपूर्ण सब्जेक्ट है। इसमें हम लोग ये देखना चाहेंगे कि इससे पहले हम कुछ बेसिक चीज़ों को जान लें। आपको पता है कि यह जो है वर्टिकल लाइन होता है ना, यह लाइन जो होता है वह वर्टिकल लाइन होता है, जिसको हम y और y अक्ष के नाम से या अक्ष के नाम से जानते हैं। और यह जो लाइन होता है ये हॉरिजॉन्टल लाइन है, जिसे हम लोग x अक्ष के नाम से जानते हैं। और जहां x axis और y axis आपस में काटता है या कट जाता है जिस पॉइंट पे, उसे हम लोग ऑरिजिन कहते हैं। क्लियर? अब ऑरिजिन से अगर आप राइट साइड की ओर जाएंगे एक्स अक्ष में, तो सारे वैल्यू जो होंगे यहाँ से यहाँ तक का जो वैल्यू होगा वो सभी पॉजिटिव में ही होगा। अब इस ऑरिजिन से अगर एक्स डैश के या अपोजिट साइड में अगर आप जाएंगे तो सारा जो साइन होंगे वह नेगेटिव में होगा। क्लियर? अब वाई एक्सिस में हम पॉइंट्स को देखेंगे, जब ये ओरिजिन से ऊपर की ओर जब वीडियो जा रहा है यानी कोई लाइन जा रहा है तो वह जो है पॉजिटिव में होगा। लेकिन जब ओरिजिन से नीचे की ओर वाई एक्सिस में आएंगे तो सारे पॉइंट जो होंगे वो नेगेटिव में होंगे। इतना ही कॉन्सेप्ट आपको याद रखना है। मान लीजिए कि एग्जाम्पल में कोई आपका पॉइंट है वो 4 और 3 है, इसको हमें कोऑर्डिनेट में दिखाना है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे कि 4 देखेंगे कि पॉजिटिव है और 3 भी पॉजिटिव है, इसका मतलब है कि एक्स एक्सिस पॉजिटिव और वाई एक्सिस दोनों। ये याद रखिएगा, पहला जो पॉइंट यहाँ जो होता है वो एक्स एक्सिस को डोनेट करता है और यह जो है वाई एक्सिस को। तो यहाँ से मैं फाइंड आउट हुआ कि एक्स और वाई दोनों का जो वैल्यू है वह हमारा पॉजिटिव में ही होगा। इसलिए अगर मान लीजिए इसमें हम पॉइंट वाइज करते हैं, ग्राफ खींच लें, इस तरह से ग्राफ खींचेंगे जिसका एक्स एक्सिस और X dash Y Y dash इस तरह का होगा और दोनों का कट पॉइंट जो है वो ओरिजिन में आएगा। तो यहाँ से स्केल से सेम डिस्टेंस में अगर हम वैल्यू रखें 1 2 3 4 5 एंड 6, ऊपर को इसकी वैल्यू रखेंगे माइनस में चला जाएगा, minus one minus two minus three minus four minus five. इस तरह से आप इधर आएंगे तो minus one minus two minus three minus four minus five, इधर से आइएगा minus one minus two minus three minus four minus five. इस तरह से आप वैल्यू को डोनेट कर सकते हैं।
अब इसमें हम लोग ये सबसे बड़ी चीज़ देखना चाहेंगे कि अगर वैल्यू मेरा है फोर और थ्री तो एक्स एक्सिस में पहला देखेंगे वो है वैल्यू फोर और वाई एक्सिस में मेरा वैल्यू है थ्री, तो ये वैल्यू यहाँ हुआ। अब इसे क्या करेंगे, इसको सीधा डॉट डॉट बढ़ाएंगे और फोर वाले को भी बढ़ा के देखेंगे, जिस पॉइंट पर मिल जाएगा वही मेरा पॉइंट फोर और थ्री होगा। अगर मान लीजिए कोई एग्जांपल क्यू में हम ले लें एक पॉइंट, मान लीजिए माइनस टू ले लिया और फोर लिए हैं, तो ये जो मेरा टू है वो तो एक्स एक्सिस में डोनेट करेगा। अगर आप इसको देखना चाहें तो एक्स का वैल्यू का एक्स एक्सिस नीचे है हॉरिजॉन्टल है, तो ये हो गया माइनस टू। वाई का वैल्यू अगर आप देखें तो फोर यहाँ हो जाएगा और इसे फिर डॉट डॉट करके सीधा स्केल से मिला दीजिएगा, तो यह जो पॉइंट आपका जो मिलेगा वह जो क्यू होगा वो होगा minus two and four. Clear. इसी तरह से अगर आप देखेंगे फ्रेंड्स, कोई दिक्कत, उसी तरह से अगर किसी का भी पॉइंट अब आप निकाल सकते हैं। मान लीजिए वैल्यू माइनस फोर माइनस फोर दिया हुआ है, हम अगर वैल्यू एक्स एक्सिस में पहला हमने आपको पहले भी बार हम लोग जान चुके हैं एक्स का वैल्यू माइनस फोर है, यानी एक्स एक्सिस में दिखाएंगे वो माइनस फोर, वाई एक्सिस में माइनस फोर है यानी यह है। अब इसे डॉट डॉट करके इस तरह से आप बढ़ा देंगे तो ये आर का वैल्यू माइनस फोर और माइनस फोर हो जाएगा। क्लियर। उम्मीद करते हैं कि ये basic concept भी आपको ज़रूर समझ में आ गया होगा। अब हम लोग जो क्वेश्चन देख रहे हैं कि distance formula हमें निकालना है, स्क्रीन बोर्ड में आप देख रहे हैं ये distance formula निकालना है किसी भी दो पॉइंट्स का, इसी बेसिक के आधार पर हम लोग फाइंड आउट कर लेंगे। तो चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं और distance formula को इसको हम लोग बाय ज्योमेट्रिकल मेथड से भी इसको प्रूफ करेंगे कि किस तरह से हम दोनों के बीच का डिस्टेंस दूरी निकाल सकते हैं। तो सबसे पहले आप इसको देखिए, ये हो गया आपको वाई एक्सिस और यह पॉइंट हो गया आपका एक्स और एक्स डैश, दोनों कट पॉइंट ऑरिजिन, ये वाई हो गया और ये वाई डैश है। The distance of any of the two points AB in the place in the length of the line segment AB, एक लाइन सेगमेंट है ए और बी, उस find the distance between the two point, two point A and B, clear, A और बी। या फिर आप इसको ऐसे भी लिख सकते हैं कि अगर ए बी आप लिख दिए हैं तो कोई बात नहीं, या क्वेश्चन को चेंज भी कर सकते हैं। तो यहाँ मान लीजिए पी रख लेते हैं, यहाँ क्यू रख देते हैं, ठीक है, थोड़ा सा चेंजिंग करते हैं, थोड़ा सा कुछ चेंज करके अपने से भी हम लोग बहुत चीज़ों को देख सकते हैं। ये पी क्यू लिखा हुआ था तो हम लोगों का वहाँ पर पी क्यू ही लिख देते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, कोई भी वैल्यू आप रख सकते हैं।
इस डिस्टेंस को निकालने के लिए हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले दो पॉइंट लेंगे, वह पॉइंट है P और दूसरा पॉइंट है वो Q। और P का जो कोऑर्डिनेट है, ये कोऑर्डिनेट कहलाता है पॉइंट, वह जो है मेरा x1 है, x1 और y1 है, जबकि Q का पॉइंट का वैल्यू x2 और y2 दिया हुआ है। क्लियर? इन दोनों में क्या बोल रहा है, लाइन सेगमेंट है। क्लियर? हमें इसी का दूरी निकालना है कि पी की का, पी क्यू का दूरी क्या होगा। हम अब इसमें क्या कर सकते हैं, कंस्ट्रक्शन कर लें कि यहां से एक परपेंडिकुलर डाल दें। क्लियर? एक्स एक्सिस पे एक लाइन परपेंडिकुलर डाल दिया जाए और उसी तरह से Q जो पॉइंट से एक और परपेंडिकुलर लाइन हम एक्स एक्सिस में डाल दिए। कोई दिक्कत यहां तक? ये है हमारा कंस्ट्रक्शन। उसके बाद हम लोगों को एक परपेंडिकुलर डाल देते हैं लाइन को, वह परपेंडिकुलर P से यहां भी परपेंडिकुलर डाल दिया जाए, वह लाइन जो होगा मेरा, वह लाइनिंग जो होगा इस पे डाल देते हैं। ये मान लीजिए पॉइंट N है और P से जो परपेंडिकुलर X पे डाला था उसको मान लीजिए वो M है। क्लियर? यानी PM जो है वो परपेंडिकुलर x एक्सिस में डाला गया है और Q पॉइंट से लेके QN जो है वह परपेंडिकुलर डाला गया है N पॉइंट पे। अब यह जो QN, ये जो लाइन आप जो देख रहे हैं QN, इस पर एक लाइन जो है P पॉइंट से, जो यहाँ पर P पॉइंट था इस पॉइंट से हमने इस पर परपेंडिकुलर डाल दिया। दैट मीन्स 90 डिग्री वहां भी बनेगा, परपेंडिकुलर मतलब 90 डिग्री। अब इसमें हम लोग देखेंगे कि यह जो पॉइंट है वो R है। क्लियर? अभी तक जो हम लोगों ने लिखा है उसी चीज को यहां पर कंस्ट्रक्शन में लिख देंगे। क्या लिखेंगे? Let P x one y one and Q x two y two, ठीक है, आर एनी टू पॉइंट्स, ठीक है, Q B be two given, चूंकि ये दोनों पॉइंट क्वेश्चन में ही दिया हुआ था, given point, clear, given point points in the plane, plane पे ये दिया हुआ है। क्लियर? अब हमने जो जो काम किया, जैसे P से PM परपेंडिकुलर डाला, उसको कंस्ट्रक्शन में लिखेंगे। क्लियर? आपने जो किया है ड्रॉ परपेंडिकुलर डाले हैं, वही चीज को आप लिखेंगे, ठीक है, उसी चीज को आप लिखेंगे। Draw PM and क्यू एन है ना, यहाँ से पी से एम और क्यू से एन, परपेंडिकुलर आपने डाला एक्स एक्सिस पर। फ्रॉम परपेंडिकुलर, ये परपेंडिकुलर साइन होता है, perpendicular from P and Q, P M perpendicular P point से और क्यू एन जो है परपेंडिकुलर क्यू पॉइंट से। क्लियर। उसके बाद आप आगे बढ़ेंगे तो अब एक्स जो चूंकि दोनों कहाँ डला हुआ है, ऑन एक्स एक्सिस पे, ऑन एक्स एक्सिस। क्लियर। आगे हम देख रहे हैं कि अगर ये डिस्टेंस, अगर चूंकि आपको कोऑर्डिनेट का जो सारा वैल्यू अभी आपको जो वहाँ बताया गया कि ये एक्स एक्सिस है, ये वाई है, वाई डैश है, एक्स डैश है, ये ऑरिजिन है, तो यहाँ वैल्यू वन टू थ्री सारा दूरी जो है वो एक्स एक्सिस से ही मेजरमेंट करते हैं। जब यहाँ पर पॉइंट एक्स वन है तो यहाँ से यहाँ की दूरी जो होगा वो एक्स वन ही होगा। क्लियर। यानी ओ एम का वैल्यू जो हो गया वो एक्स वन हो गया। यहां से अगर आप देख रहे हैं एक्स टू वैल्यू क्यू का है तो वो ओ से एन तक का जो वैल्यू यहां तक जो आप देख रहे हैं वो सारा वैल्यू जो है वो एक्स तक टू होगा मेरा। ओ एन का वैल्यू जो है वो एक्स टू हो गया। क्लियर। यहां तो कोई डॉट। वाई एक्सिस में इसी तरह से देखिएगा, जब सारा डिस्टेंस तो जीरो ऑरिजिन से करते हैं, ये अगर वाई है तो पी एम का जो डिस्टेंस है P M equal to Y one हो जाएगा। और एक चीज और ध्यान दीजिएगा कि क्यू एन का जो वैल्यू होगा वो हम नीचे से मेजरमेंट कर लेंगे पूरा, यानी यहां से यहां की दूरी जो है वो वाई वन है और ये वैल्यू वाई, सॉरी ये वाई टू है और ये वाई वन है, तो यहां से हम फिर इसको लिखेंगे वाई टू। क्लियर। अब जरा सा ध्यान दीजिएगा कि अगर बड़ा पार्ट, जैसे कि मान लीजिए यहाँ ऑरिजिन ओ है और ये पार्ट एन है, यहाँ से यहाँ की वैल्यू आपको एक्स टू दिया हुआ है, यहाँ पर अगर आई एम है पॉइंट और वो वैल्यू आपका एक्स वन है, तो क्या ये दोनों पॉइंट में दोनों में माइनस करके ये दूरी नहीं निकल जाएगा? एक्स टू में से एक्स वन माइनस करके ये दूरी आपको निकल जाएगा। तो हम इससे दूरी निकालने के लिए क्या करेंगे, इस दूरी को निकालने के लिए आप क्या करेंगे, एम एन की दूरी हमको मालूम करना है। एम एन जो वैल्यू मालूम कीजिएगा तो क्या लिखिएगा, O N minus O M, O N minus O M यानी X two minus X one. Clear. एक चीज और ध्यान रखिएगा, यह जो एम एन जो है क्या पी आर का पैरेलल है? देखिए दोनों का डिस्टेंस बराबर है क्योंकि यहीं से हमने लाइन को ड्रॉ किया था, तो एम एन जो हो गया वो दूरी पी आर के बराबर हो गया।
दूसरी चीज, अब आगे आप वाई एक्सिस में देखेंगे, वाई एक्सिस में हमको पता है, जरा फिगर को देखिए तो क्यू एन का डिस्टेंस मालूम है, पी एम का डिस्टेंस मालूम है, तो क्या क्यू आर का नहीं मालूम होगा? तो क्यू आर का वैल्यू निकालेंगे तो क्यू एन में से आप पी एम माइनस कर देंगे, यानी कि बड़ा वाला दूरी में से छोटा दूरी घटा दीजिएगा तो ये हम क्यू आर निकल जाएगा, यानी Y two minus Y one निकल जाएगा। क्लियर? अब आप देखिए यहां पर एक ट्रायंगल बन रहा है, जरा सा इसको क्लियर कर लें। देखिए यहां पर एक ट्रायंगल फॉर्म हो रहा है क्यू आर पी। यह डिस्टेंस आपको मालूम हो गया, वह है x two minus x one, यहां दूरी, यह दूरी आपको मालूम है y two minus y one, यहां आपका परपेंडिकुलर होने के कारण यह 90 डिग्री बनाया है। तो सबसे पहली बात कि जब आपको यह डिस्टेंस मालूम हो गया, यह डिस्टेंस मालूम हो गया, तो क्या ये आप एक ट्रायंगल जो देख रहे हैं ये पाइथागोरस थ्योरम के अनुसार से इसका डिस्टेंस निकाल देंगे, वही होगा हमारा रिजल्ट। क्लियर? तो आप पाइथागोरस थ्योरम का यूज करेंगे, यहां लिखेंगे पैथो, ठीक है, Pythagoras theorem. Clear? Pythagoras theorem के अनुसार से P Q square equal to, चूंकि आप जानते हैं कर्ण का स्क्वायर बराबर होगा बेस का स्क्वायर प्लस लंब का स्क्वायर, यानी P R square plus Q R square. अब इसको सॉल्व कीजिए, ये वैल्यू मेरा x two minus x one का होल स्क्वायर दिया हुआ है। आप यहाँ देखिए पी आर, क्या ये पी आर इसके बराबर है, और आगे बढ़ते हैं तो ये वैल्यू भी आपका दिया हुआ है y two minus y one का होल स्क्वायर। क्लियर? ये आपका वैल्यू निकल गया पी क्यू स्क्वायर का। तो पी क्यू अगर आप निकालते हैं तो यही स्क्वायर रूट में, चूंकि ये स्क्वायर है, स्क्वायर रूट में चला जाएगा, तो x two minus x one का स्क्वायर और y two minus y one का होल स्क्वायर, यही ना डिस्टेंस निकालना है पी क्यू का। इस तरह से आप पी क्यू का डिस्टेंस निकाल लेंगे। क्लियर? अब हम लोगों को जब distance formula निकल चुका है और हमें इसे याद हो गई है, अच्छी तरह से समझ गए हैं, तो हम किसी का भी डिस्टेंस निकाल सकते हैं किसी भी पॉइंट का। जैसे मान लीजिए दूसरे क्वेश्चन में हम एक लिखा हुआ है, एक वो पॉइंट आपको जीरो और जीरो, अब बी पॉइंट दिया हुआ है फाइव एंड ट्वेल्व, आपको distance formula से निकालना है सर। तो आप ए बी बराबर, आपको पता है ये एक्स वन है, ये वाई वन है, ये एक्स टू है और ये वाई टू है।
क्लियर? distance formula आप जानते हैं कि x two minus x one का होल स्क्वायर यानी फाइव माइनस जीरो का होल स्क्वायर, ट्वेल्व माइनस जीरो का होल स्क्वायर, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, बारह बारह एक सौ चौवालीस यानी वन सिक्स नाइन स्क्वायर रूट अगर इसका निकालेंगे, स्क्वायर रूट निकालिएगा तो ये हो जाएगा थर्टीन, ये स्क्वायर यूनिट है ना, स्क्वायर नहीं सिर्फ यूनिट होगा क्योंकि लंबाई या चौड़ाई सिर्फ यूनिट में होता है। तो आपने देखा कि अगर मुझे फार्मूला मालूम हो तो हम इस प्रॉब्लम को जल्द से जल्द और भी इजी से हम लोग निकाल सकते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल अगर आप क्वेश्चन नंबर बी में देखते हैं, हमारे पास जो पी है, बी दिया हुआ है, उसमें पॉइंट है ए प्लस बी, एक पॉइंट है पी, ए प्लस बी और कोमा ए माइनस बी, और क्यू जो पॉइंट है वो ए माइनस बी और ए प्लस बी दिया हुआ है। अब आपको पी क्यू का डिस्टेंस स्क्वायर रूट निकालेंगे। आपको यही ध्यान रखना है, ये एक्स वन है, ये हमारा वाई वन है, ये एक्स टू है और ये वाई टू है। तो हमें क्या करते हैं, एक्स टू में एक्स वन घटा देते हैं, यानी ए माइनस बी और ए प्लस बी का होल स्क्वायर, फिर आप करेंगे प्लस इसका आपका y two minus y one यानी ए प्लस बी, उसके बाद प्लस, उसके बाद आप सॉरी माइनस होता है ना फार्मूला में, देखिएगा, देखिए माइनस फार्मूला में होता है तो एक्स टू माइनस कर दिया, ये साइन माइनस था। अब आगे आप बढ़ेंगे तो यहाँ a plus b, a plus b आपने लिख दिया, y two minus a one, a one का वैल्यू है ए माइनस बी। अब इसका आपका होल स्क्वायर हो जाएगा। अब इसे आप सॉल्व कर लीजिए, एक्स टू है ना, यहाँ करली ब्रैकेट इसीलिए रखा था कि साइन को चेंज करेगा। अब स्क्वायर रूट आप रखेंगे, अब ए माइनस बी और ये minus plus minus a minus b, इसका आप स्क्वायर कर लीजिए, प्लस इसको भी आप खोल दीजिए, ए प्लस बी मल्टीप्लाई करके, इसके बाद रिजल्ट ये मिलेंगे। आप देख रहे हैं ए और ए कैंसिलेशन है, यहाँ भी आपका ए और ए कैंसिल है, तो रिजल्ट अगर मिल रहा है वो स्क्वायर रूट माइनस बी का स्क्वायर और इधर हो गया टू बी का स्क्वायर। अब वन वन टू, यहाँ भी आपका टू हो जाएगा, माइनस का स्क्वायर करेंगे तो रिजल्ट प्लस में आता है, तो स्क्वायर रूट हो गया ये four b square plus four b square यानी eight b square, square root तोड़िएगा two root two b unit होगा। क्लियर?
उसी तरह से अब हमें यह देखना है क्वेश्चन में, क्वेश्चन नंबर थ्री आप देख रहे हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री में क्या करना है इसको जरा सा देख लीजिए। क्वेश्चन नंबर थ्री यानी टू यहाँ हमारे पास पोर्शन में लिखा हुआ क्वेश्चन, क्योंकि ये थ्योरम था, यहाँ ये तीन है वर्टेक्स ऑफ आइसोसेलेस ट्रायंगल। मान लीजिए ए गो पॉइंट है फाइव माइनस टू, बी का पॉइंट है सिक्स एंड फोर और सी का पॉइंट है सेवन माइनस टू। अगर आप इसका distance formula से निकालेंगे A B square root under six minus five का सिक्स माइनस फाइव।